हेलो दोस्तों, आप जितने भी rajasthan के स्टूडेंट हैं, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं प्रश्नावली नंबर पांच, ठीक है, वैदिक गणित। वैदिक गणित आपकी प्रश्नावली है, तो इसको हम स्टार्ट करेंगे। अब दोस्तों आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो इसका है उदाहरण नंबर एक। अब अगर उदाहरण नंबर एक को आप समझ जाते हो तो प्रश्न नंबर आपका एक है ना, वो पूरा क्लियर हो जाएगा। और उदाहरण नंबर टू भी इसी प्रकार का है। तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे उदाहरण नंबर एक। अब इसको पूरा पूरा वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, आपको पूरा समझ में आएगा। यहाँ पर देखो दोस्तों, बत्तीस व चौदह का गुणा दिया गया है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, बत्तीस गुणा चौदह, यानी कि बत्तीस को चौदह से हमें क्या करना है, गुणा करना है। लेकिन कौन सी विधि द्वारा, ऊर्ध्व त्रिभ्याम विधि द्वारा। कैसे होता है, आपको बनाने पड़ेंगे समूह, यानी कि समूह बनाने पड़ेंगे। तो समूह बनाने के लिए आपको एक सूत्र ध्यान रखना है, समूह की संख्या। अब समूह की संख्या ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है, दो एन माइनस एक, दो एन माइनस एक। अब यहां पर दोस्तों ध्यान रखना, ये जो एन है वो क्या होंगे, यानी कि कितने अंकों का गुणा है, एक और दो। तो यहां पर कितने अंक है, दो अंकों का गुणा है, तो हो गया दो। अब दो को क्या करना है, आपको इस सूत्र में लिखना है, तो दो गुणा दो माइनस का एक, तो बताओ दो को दो से गुणा करेंगे चार, चार माइनस एक, तो बताओ तीन, बचाना चार में से एक घटाने पर तीन। तो बताओ बत्तीस गुणा चौदह के कितने समूह बनेंगे, तीन समूह बनेंगे। कैसे बनेंगे देखते रहना। एक समूह बनाइए, बना दिया, फिर दूसरा समूह है, और फिर यहां पर बनेगा आपका तीसरा समूह। इसको ऐसे साइड में लिख देना, ठीक है। अब दोस्तों तीन समूह बनेंगे। ये जो आपकी बत्तीस चौदह है ना, बत्तीस चौदह वाली संख्या गुणा वाली, इसके कितने समूह बनेंगे, तीन समूह बनेंगे। ये देखो, ये जो पहला स्तंभ है दो और चार, ये इस पहली वाली लाइन में आएगा, यानी कि दो को गुणा करना है आपको चार से। ये जो पहली वाली साइड है वो तो लिख दी इस साइड। अब ये जो इस साइड वाले अंक है तीन और एक, इसको लिखेंगे हम लास्ट वाले खाने में, यानी कि लास्ट वाले समूह में, यानी कि पहले वाले स्तंभ को लिख दिया इसमें और इधर वाले स्तंभ को लिख दिया इसमें। अब बीच में लिखना है आपको पूरे को, यानी कि बत्तीस और पूरे चौदह को लिख दिया, और नीचे सारनी है आपको एक लाइन, ठीक है। अब यहां पर इस प्रकार एक लाइन सार देना और यहां पर भी एक लाइन आप इस प्रकार खींच देना। अब देखो दोस्तों करना क्या आपको, पहले वाले समूह को करना है गुणा, कर दिया, और ये जो लास्ट वाला समूह है इसको भी करना है गुणा, इन दोनों को तो करना है आपस में गुणा। अब ये जो बीच में जो समूह बना है इसको करना है तिरछा गुणा, तिरछा गुणा करके और सबको जोड़ना है। तो, तो एक, देखो दोस्तों, दो को करना है किससे गुणा, चार से गुणा, ठीक है। फिर देखो तीन को तिरछा गुणा करना है इन दोनों को, तीन को करना है चार से गुणा, यानी कि तीन गुणा चार बीच में लगाना है प्लस, यानी कि दोनों को जोड़ना है। फिर करना है दो को एक से गुणा, तो दो को गुणा किया एक से। यहां पर देखो तीन को किससे गुणा करना है, एक से, कर दिया। अब देखो दो को चार से गुणा करेंगे कितना आएगा, आठ।
यहां पर देखो तीन को चार से गुणा करोगे तो तीन चौके बारह, प्लस दो को एक से गुणा करोगे तो दो। यहां पर देखो तीन को एक से गुणा करोगे तो तीन। यहां पर देखो दोस्तों आठ का तो आठ, बारह और दो कितने हो जाएंगे चौदह, यहां पर है आपका तीन। अब देखना आंसर में हम कैसे लिखेंगे, यानी कि अंतः इनका गुणनफल, अंतः इनका गुणनफल, तो गुणनफल कैसे लिखेंगे, गुणनफल। तो देखो ये जो लास्ट वाला अंक है इकाई अंक, यानी कि प्रथम स्तंभ वाला अंक, ये तो सेम का सेम लिखिएगा क्योंकि इसमें एक ही अंक है। यहां पर है दो अंक, तो पीछे वाले को तो हमने वैसा का वैसा लिख दिया। ये जो एक है ना ये उठ जाएगा आपका हासिल के रूप में अगले में, यानी कि ये तीन है तो ये एक इसके साथ आ गया, तो कितना हो जाएगा तीन और एक चार, तो कितने आंसर आएंगे चार सौ अड़चास। अगर यहां पर भी दो होता ना, जैसे मान लो यहां पर तीन मान लो, इसको क्या करेंगे तीन को अगले वाले में दे देंगे हासिल में। तो इसी प्रकार आपको दो दो अगर अंक आ रहे हैं तो उनको हासिल में देते जाओ, आपका क्वेश्चन हो जाएगा। यहां पर चौदह आया तो चौदह तो हम रख नहीं सकते, क्या करेंगे चार को लिख देंगे और एक को क्या करेंगे अगले वाले में हासिल में दे देंगे। तो इस प्रकार आपका जो उदाहरण नंबर है वो एक इस प्रकार आपका होगा। इसी प्रकार आपका जो उदाहरण नंबर टू है वो भी होगा। मैं अभी आपको इसका वीडियो दे देता हूं। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन में, तब तक के लिए बाय एंड देखते रहिए हमारे चैनल अनुभव रवि के maths को।